जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Lloyd steel industry limited company के बारे में बात करेंगे। एक माह से अधिक समय हो गया जब से इस कंपनी के शेयर प्राइस में डाउन ट्रेंड शुरू हुआ है, अर्थात एक माह से अधिक समय से कंपनी का शेयर प्राइस लगातार नीचे की तरफ ही जा रहा है। कभी इसमें लोअर सर्किट लगता है तब नीचे जाता है, कभी लोअर सर्किट नहीं लगता है तब भी शेयर प्राइस नीचे की तरफ ही जा रहा है। सवाल यह है कि इस शेयर में तेजी कब आएगी, अपर सर्किट कब लगेगा। तो आइए इस वीडियो में एनालिसिस करते हैं और जानते हैं, जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर दिक्कत कहाँ हो रहा है, कहाँ इसमें पेच फंसा है कि कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है, अपर सर्किट नहीं लग रहा है। बिना देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि ये जो Lloyd steel industry limited company है काम क्या करती है। देखिए, नाम में steel लगा है तो आप ये मत समझिएगा कि steel का मैन्युफैक्चर करती है। कंपनी औद्योगिक उपकरण क्षेत्र की कंपनी है, बड़ी बड़ी मशीनें बनाती है। ऑयल, गैस, पेट्रोलियम जो निकाला जाता है जिस मशीन से, उस तरह की कंपनी यह मशीन बनाती है। मतलब आप ये समझिए कि हैवी इक्विपमेंट्स इंजीनियरिंग के लिए बनाने का काम करती है। अब यहाँ आइए, मार्केट कैप देखिए एक हज़ार एक सौ साठ करोड़ का है, मतलब मार्केट कैप तो ज़बरदस्त बढ़ा है। पिछले साल दिसंबर के आसपास आप देखेंगे, यह जो एक हज़ार में देख रहे हैं ना मार्केट कैप, इस साल जनवरी में आया है। दिसंबर तक कंपनी का मार्केट कैप आठ नौ सौ के आसपास हुआ करता था, मतलब आठ नौ सौ करोड़ के आसपास। शेयर प्राइस देखिए बारह रुपये अस्सी पैसा है आज का है, और अभी डाउन ट्रेंड में है, तो डाउन ट्रेंड में मतलब नीचे आकर यहाँ तक आज आया है बारह रुपये अस्सी पैसा के आसपास। हाई लगा चुका है उनतीस रुपये का। कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। इसके बाद से जो इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हुआ, लगातार शेयर प्राइस नीचे की तरफ ही जा रहा है। ये आप हाई देखेंगे उनतीस रुपया ग्यारह जनवरी को, इसी ग्यारह जनवरी को लगाया था। और देखिए अट्ठाईस सितंबर से, पिछले साल अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस से कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था, तेजी आया था अट्ठाईस सितंबर से, और अट्ठाईस सितंबर से ग्यारह जनवरी तक कंपनी का share price up trend graph में रहा। मतलब करीब करीब आप देखेंगे तो साढ़े तीन माह तक कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ते ही रहा, और साढ़े तीन माह में बढ़कर कहाँ तक आया देखिए अट्ठाईस सितंबर से जब इसमें तेजी आना शुरू हुआ था उस समय कंपनी का शेयर प्राइस दो रुपया पंचानवे पैसा था, करीब करीब तीन रुपया। तीन रुपया से जो कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू शुरू हुआ तो साढ़े तीन माह में यह उनतीस रुपये के आसपास तक आया। करीब करीब आप देखेंगे तो नौ गुना कर दिया आपके पैसों को। अगर आप सितंबर में एक लाख रुपया लगाए रहते हैं तो आपको जनवरी तक उसमें नौ लाख रुपया बन गया रहता आराम से। कमाने वालों ने कमाया भी होगा, लेकिन दिक्कत उन लोगों को है जो काफ़ी हाई प्राइस पर इस कंपनी के शेयर को खरीद के अभी फंसे हुए हैं। उसका भी इलाज मैं बताऊँगा इस वीडियो में। फिलहाल ये समझिए कि मतलब रिटर्न कितना शानदार दिया है। अभी देखिए दिक्कत क्या है कि स्टॉक का पीई काफ़ी बढ़ गया है, पीई हो गया है तीन सौ बत्तीस। आपको पता है कि किसी भी कंपनी का पीई पीई जो होता है टू डिजिट में होना चाहिए, यहाँ तो तीन थ्री डिजिट में हो गया है और तीन सौ के आसपास आ गया। अगर हालांकि penny stock का पीई ज़्यादा होता है फिर भी सौ के आसपास रहता तो अच्छा रहता, अभी काफ़ी बढ़ गया है, इससे उतना दिक्कत नहीं है। ज़्यादा दिक्कत इस बात से है कि यह भी एएसएम लिस्ट में है, मतलब सेबी इस कंपनी को अपनी निगरानी में रखा हुआ है और जब तक ये एएसएम लिस्ट से बाहर नहीं निकलेगा शेयर प्राइस में तेज़ी नहीं आएगी। यहाँ समझिए इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है तेरह रुपया तीस पैसा, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अगर अपने रेजिस्टेंस लेवल को पार करके और ऊपर चला जाता है तब थोड़ी बहुत तेज़ी आने की उम्मीद है, लेकिन यह अभी इतने जल्दी तेरह रुपये तेरह रुपया तीस पैसा के ऊपर नहीं जाएगा इसका शेयर प्राइस। और जो सपोर्ट लेवल है साढ़े नौ रुपया है, मतलब शेयर प्राइस अभी नीचे आएगा तो हो सकता है कि साढ़े नौ रुपये के आसपास तक आए, क्योंकि ये इसका सपोर्ट लेवल है। और अगर यहाँ पर भी नहीं ठहरता है तो ज़्यादा उम्मीद है कि छः रुपये के आसपास तक कंपनी का शेयर प्राइस आ सकता है। लेकिन यहाँ तक आने का उम्मीद मुझको नहीं है, यहाँ तक नहीं आएगा उम्मीद है। पहला जो सपोर्ट लेवल है यहीं तक आएगा, इसके बाद इसमें फिर अप ट्रेंड शुरू हो जाएगा। अभी समझिए एक माह में कंपनी ऑलरेडी साढ़े बत्तीस परसेंट टूट चुका है। जहाँ तक मुझे लगता है कि यह चालीस परसेंट के आसपास तक आएगा, क्योंकि अभी जितने भी penny stock टूट रहे हैं उसमें यह कॉमन देखा जा रहा है कि एक माह में उसका जो रिटर्न है निगेटिव में कम से कम चालीस परसेंट तक तो आ ही रहा है। लेकिन इसका एक साल का रिटर्न आप देखेंगे तो अभी तेरह सौ परसेंट का शानदार रिटर्न एक साल का दिखा रहा है। और अभी आर एस आई देखिए तीस है और मुझे लगता है आर एस आई पच्चीस के आसपास तक आराम से आएगा। अब आइए फंडामेंटल देखते हैं कि फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रॉन्ग है। समझेंगे क्वार्टरली रिजल्ट जो इसके दिसंबर तिमाही के रिजल्ट आए थे उसमें क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू हुआ था नौ करोड़ ग्यारह लाख का। देखिए वो बढ़कर क्वार्टर थ्री में बीस करोड़ उनासी लाख का हो गया, मतलब रेवेन्यू शानदार बढ़ा है। इससे क्या लगता है कंपनी को जो ऑर्डर मिले हैं, ऑर्डर मिले हैं और कंपनी उस ऑर्डर को पूरा करिए, कंपनी के सेल्स बढ़े हैं। प्रॉफिट देखिए एक करोड़ चौरानवे लाख का प्रॉफिट हुआ था क्वार्टर टू में, जो बढ़कर क्वार्टर थ्री में तीन करोड़ चौहत्तर लाख का हो गया। प्रॉफिट भी शानदार हुआ है। और अर्निंग पर शेयर देखिए जीरो पॉइंट जीरो दो था क्वार्टर क्वार्टर टू में, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर जीरो पॉइंट जीरो फोर हो गया है। मतलब क्वार्टरली रिजल्ट में रेवेन्यू, प्रॉफिट, इसका अर्निंग पर शेयर हर एक चीज़ बढ़ा है। यह बढ़ा है क्या दर्शाता है कि कंपनी का वर्तमान का कामकाज ठीक चल रहा है, बेहतर चल रहा है, जैसा होना चाहिए वैसा हो रहा है। आगे समझेंगे, यहाँ समझिए कंपनी के पास रिजर्व है चौबीस करोड़ उनासी लाख का रिजर्व, ठीक है, कैश रुपया है सिर्फ चौबीस करोड़, यह कम बात नहीं है penny stock के लिए। और कर्जा है सिर्फ चालीस लाख का। देखिए चालीस लाख कोई बहुत बड़ी कर्ज नहीं है और यह कम होकर चालीस लाख पर आए। देखिए कम होते जा रहे क्वार्टर टू क्वार्टर, उम्मीद है अगले क्वार्टर में कर्जा एकदम बिल्कुल जीरो हो जाएगा। असेट्स देखेंगे, कंपनी के पास जो असेट्स है, कंपनी के खुद की जो संपत्ति है एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए की है, हालांकि इसमें थोड़ी सी गिरावट आई है। लियाबिलिटीज देखेंगे, लियाबिलिटीज है अड़तीस करोड़ रुपए की, लियाबिलिटीज अड़तीस करोड़ कुछ ज़्यादा नहीं है, हालांकि यह भी देखेंगे तो साल दर साल कम होते जा रहा है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देखिए तिरपन पॉइंट चार एक प्रतिशत है। पेनी शेयर में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी होना काफ़ी बड़ी बात है और पचास परसेंट से अधिक होना वो उससे भी बड़ी बात है। डी I I यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर अर्थात म्यूचुअल फंड्स और बैंक वालों को भी इसमें हिस्सेदारी है, बहुत कम है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट है, लेकिन है। और पब्लिक के पास छियालीस पॉइंट पाँच दो प्रतिशत की हिस्सेदारी है। और आप प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देख रहे हैं ना, पिछले साल भर में हिस्सेदारी प्रमोटर्स की इसमें बढ़ी है, हालांकि म्यूचुअल फंड्स वालों की भी बढ़ी है, लेकिन प्रमोटर्स की ज़्यादा बढ़ी है। और इसमें आप एवरेजिंग कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास इस कंपनी के शेयर है और आपको लॉस हो रहा है तो आप इसमें क्या कीजिए, इसको एवरेजिंग करते जाइए, अर्थात जैसे जैसे शेयर प्राइस कम होता जा रहा है थोड़ा थोड़ा करके बाई करते जाइए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको एवरेजिंग का मतलब समझ में आ रहा होगा। अगर एवरेजिंग का मतलब समझ में नहीं आ रहा तो मुझे बता दीजिएगा, मैं इस पर नया वीडियो लेकर आऊँगा। फिलहाल ये समझिए कि अगर आपको लॉस से बचना है तो जैसे जैसे शेयर का प्राइस कम होता जा रहा है थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी बाई करते जाइए और जब बढ़ना शुरू होगा तो आपको जल्दी जल्दी मुनाफा होगा। और जो नए लोग हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं बेशक कर सकते हैं, मौका है, अपॉर्चुनिटी है, कोई ठीक नहीं इसमें कब अपर सर्किट लग जाए। अपर सर्किट लग जाएगा तो फिर शेयर प्राइस बढ़ने लगेगा, उस समय आपको जल्दी शेयर मिल नहीं पाएगा। आप अगर इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेशक कर सकते हैं, अभी मौका है, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मन में कोई सवाल है तो मुझसे जरूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।